हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपकी दोस्त और आपकी host Sonal and welcome to my channel Live Young TV. Friends, Live Young TV चाहता है इंडिया नॉइज़ फ्री और पोल्यूशन फ्री बने और इसके लिए हम चाहते हैं इंडिया में ज़्यादा से ज़्यादा लोग इलेक्ट्रिक टू व्हीलर्स, थ्री व्हीलर्स और फोर व्हीलर ही चलाएं और इसी की वजह से हमारी जो इंडियन गवर्नमेंट है काफ़ी सारी सब्सिडी भी दी हुई है इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के ऊपर। सो फ्रेंड्स, आज मैं आपको ऐसे ही एक इलेक्ट्रिक स्कूटर के बारे में जानकारी देने वाली हूँ, पर इस बार स्कूटर का नहीं, बैटरी की जानकारी देने वाली हूँ। सो फ्रेंड्स, ये है वो hero electric flash E5 की Lithium ion battery. आज मैं आपको इसी बैटरी के बारे में जानकारी देने वाली हूँ। फ्रेंड्स, मेरे जितने भी सब्सक्राइबर्स हैं वो मुझे हमेशा पूछते हैं कि ये बैटरी चार्ज करने के लिए कितना टाइम लगता है और ये पावर कितना कंज्यूम करती है। सो आज मैं आपको यही बताने वाली हूँ, वो भी एनर्जी मीटर के द्वारा। So let's begin with the review. Friends, ये है एनर्जी मीटर, इसे मैंने अपने घर पर ही बनाया हुआ है और इस वीडियो में ये बैटरी चार्ज करते हुए मैं इसका भी इस्तेमाल करूँगी, सो that कि हमें पता चले कि हमें कितना खर्चा आएगा ये बैटरी चार्ज करने के लिए। फ्रेंड्स, ये है मल्टीमीटर, आज मैं इसका भी इस्तेमाल करने वाली हूँ। बैटरी चार्ज होने के पहले हमें कितना वोल्टेज मिलता है और बैटरी चार्ज होने के बाद हमें कितना वोल्टेज मिलेगा वो भी मैं चेक करके आपको बताऊँगी। फ्रेंड्स, ये जो बैटरी है ये है 48 वोल्ट 28 एम्पियर की और इसका वेट है 9.3 kg का और हीरो की जितनी भी इलेक्ट्रिक स्कूटी है उनमें ये बैटरी दी जाती है। Light weight, anywhere charging, fast charging capability और extended life. Battery specification, lithium battery 48 volt 28 hour ampere, C5 rating और इसको चार्जिंग टाइम है 4 to 5 hours इसे लग जाते हैं चार्जिंग होने के लिए और इसका बैटरी वेट है 9.3 kg का। फ्रेंड्स, रिव्यू स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को कहना चाहती हूँ कि अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और ये जो नोटिफिकेशन बेल है यहाँ पे क्लिक कर दीजिए, सो that कि जब भी मैं अपना वीडियो डालूँ चैनल पे आप लोगों तक नोटिफिकेशन आ जाए। और आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हो, मैंने बहुत सारे इलेक्ट्रिक स्कूटर के रिव्यू डाले हुए हैं और आप तक वो इन्फॉर्मेशन हम पहुँचाना चाहते हैं। तो प्लीज़ आप मेरे वीडियोज़ को लाइक करिए, कमेंट करिए और शेयर भी कर दीजिए। ये है 550 वॉट्स की BLDC motor और इसका पीक आउटपुट है 1200 वॉट्स का। और ये जो मोटर है ये काफ़ी कॉम्पैक्ट है, इसे व्हील में ही दिया गया है और उसी के साथ ये जो मोटर है ये वाटरप्रूफ भी है। तो बारिश का मौसम अभी फ़िलहाल चल रहा है तो बिल्कुल टेंशन मत लीजिए कि मोटर को कोई प्रॉब्लम होगा। और उसी के साथ यहाँ पर ये ट्यूबलेस टायर भी दिए गए हैं। ये है ड्यूअल रेयर सस्पेंशन, आप सिंगल सीट हो या डबल सीट हो काफ़ी कंफर्टेबल आप इसके साथ राइड कर सकते हो।
फ्रेंड्स, ये है चार्जर और ये 6 एम्पियर का है और Hero Electric जो कंपनी है ये क्लेम करता है कि 4 से 5 घंटे में बैटरी चार्ज हो जाती है। तो आज हम प्रैक्टिकली देखेंगे कि सच में ये बैटरी 4 से 5 घंटे में चार्ज होती है या नहीं।
फ्रेंड्स, यहाँ पर अब मैंने ये मल्टीमीटर रखा है और इस बैटरी को मैं चेक कर रही हूँ कि हमें इसका वोल्टेज कितना मिलता है। जैसे कि आप देख रहे हो मुझे यहाँ पे 42.3 वोल्ट मिल रहा है। और यहाँ पर मैंने ये जो बैटरी रखी हुई है ये फुल्ली ड्रेन है और उसके बाद हमें इसका जो वोल्टेज है ये मिलता है 42.3 वोल्ट।
फ्रेंड्स, अब ये मैं टेस्ट स्टार्ट कर रही हूँ। अब टाइम हुआ है 10 बजे का और मैं चार्जर को बैटरी से कनेक्ट कर रही हूँ और जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर मुझे जो वॉट्स मिल रहा है वो है 287.5।
अगर आप जानना चाहते हो कि इस बैटरी को चार्ज करने के लिए कितना खर्चा आया है और कितना टाइम लगा है तो उसके लिए आपको मेरा ये जो वीडियो है इसे अंत तक देखना होगा।
अब यहाँ पर 10:15 हो गए हैं और 306.4 वॉट से ये चार्ज हो रहा है एंड 0.7 किलो वॉट्स का इलेक्ट्रिसिटी हमने यहाँ पर कंज्यूम कर लिया है। अब यहाँ पे 10:30 टाइमिंग हो गया है और 310.7 वॉट से हमारी ये जो बैटरी है ये चार्ज हो रही है और 0.14 किलो वाट यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम हो गई है। अब यहाँ पे 10:45 का टाइमिंग हो गया है और 315.2 वॉट से हमारी बैटरी ये चार्ज हो रही है और 0.22 किलोवाट इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम हो गई है। और अब यहाँ पर 11 o'clock हो गए हैं और 320.4 वॉट से हमारी बैटरी है ये चार्ज हो रही है और 0.30 किलोवाट इलेक्ट्रिसिटी यहाँ पर कंज्यूम हो गई है।
फ्रेंड्स, ये जो बैटरी और चार्जर है इसे मैं अक्टूबर 2018 से यूज़ कर रही हूँ और अब तक मुझे बिल्कुल भी कोई दिक्कत नहीं हुई है इसके साथ।
और अब यहाँ पे 12 o'clock हो गए हैं और 336.2 वॉट से हमारी बैटरी ये चार्ज हो रही है और 0.16 किलोवाट इलेक्ट्रिसिटी यहाँ पर कंज्यूम हो गई है।
इस वीडियो रिलेटेड अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में हमें क्वेश्चंस पूछ सकते हैं।
अब 3 घंटे के बाद 347.0 वॉट से हमारी ये बैटरी चार्ज हो रही है और 0.91 किलोवाट इलेक्ट्रिसिटी यहाँ पर कंज्यूम हो गई है। अब यहाँ पे 1:30 हो गया है और 350.8 वॉट से हमारी जो बैटरी है ये चार्ज हो रही है और 1.07 किलोवाट यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी हमने कंज्यूम कर ली है।
फ्रेंड्स, आपको सबसे ज़्यादा कौन सी इलेक्ट्रिक स्कूटर पसंद है, प्लीज़ हमें आप ये कमेंट बॉक्स में बताइए।
अब 4 घंटे के बाद 200.5 वॉट से हमारी बैटरी ये चार्ज हो रही है और 1.19 किलोवाट इलेक्ट्रिसिटी यहाँ पर कंज्यूम हो गया है।
और अब यहाँ पे 2:30 हो गया है और 84.5 वॉट से हमारी बैटरी चार्ज हो रही है और 1.25 what electricity consume हो गया है।
1 किलो वाट एनर्जी के लिए हम पूना में 7 से 8 रुपये भरते हैं।
अब यहाँ पर 3:02 हो गए हैं, ऑलमोस्ट 5 घंटे हो गए हैं इस बैटरी को चार्जिंग को लगा के और 30.8 वॉट से हमारी ये जो बैटरी है ये चार्ज हो रही है और 1.28 किलो वाट इलेक्ट्रिसिटी यहाँ पर कंज्यूम हो गई है। ये चार्जर के ऊपर का लाइट है ये रेड से अब ग्रीन हो गया है। It's mean हमारी ये जो बैटरी है ये फुल चार्ज हो गई है।
1.28 किलो वाट चार्जिंग के लिए आपको इंडिया में 12 से 13 रुपये तक का खर्चा आ जाएगा।
अब ये जो मेरी बैटरी है ये फुल चार्ज हो गई है। उसके बाद मैंने इसे चेक करा है और चेक करने के बाद मुझे इसका वोल्टेज मिला है 54.5 का, यहाँ पर ये मिलता है। फ्रेंड्स, आज मैंने जो एक्सपेरिमेंट किया है उसका ये ग्राफ है और इसके वजह से हमें ये पता चलता है कि 1.28 किलो वाट इलेक्ट्रिसिटी यहाँ पर कंज्यूम हुई है 5 घंटे में। आप इस ग्राफ में देख सकते हो कि 3.5 घंटे तक बैटरी फास्ट चार्ज होती है और उसके बाद 3.5 से 5 घंटे तक ये बैटरी स्लो चार्ज होती है। मैं रेकमेंड करूँगी कि 3.5 से 4 घंटे तक ही चार्ज करिए, सो that battery का लाइफ भी बढ़ जाए।
फ्रेंड्स, ये हो गया इस वीक का वीडियो। मैं ऐसे ही नेक्स्ट वीक नए स्कूटी के साथ आऊँगी आपके सामने। तब तक प्लीज़ आप मेरे वीडियोस ऐसे ही देखते रहिए। Do like, comment, share and subscribe my channel. Thank you.